हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि फाइनली सम्राट लास्ट एपिसोड में पहुंच चुका है चौहान निवास में, और चौहान निवास में पहुंचते ही यहां पर सभी की हवाइयां उड़ गई है और सभी शौक होकर उसे देख रहे हैं। खासकर पाखी दीदी का चेहरा बहुत देखने लायक है। पर यहाँ पर अब लोगों के मन में सवाल है कि आखिरकार जब सम्राट यहाँ पर पहुंचा है तो क्या महासंग्राम यहाँ पर होने वाला है, आखिरकार पत्रलेखा का क्या रिएक्शन होगा इन सभी चीज़ों के ऊपर। एंड ये जो छोटा सा बवाल था जो कि सम्राट के पहले ही सई और विराट को झेलना पड़ गया, वो सम्राट के आने के बाद कितना बड़ा हो जाएगा, तो इन सब चीज़ों के बारे में हम जानने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। एंड दोस्तों आपका एक सवाल जो कि आप पूछ रहे थे मुझसे लगातार कि आखिरकार सम्राट को सही से प्यार होने वाला है या फिर उनकी जोड़ी बनने वाली है, तो मैं आपको एक शब्द में कह देता हूं कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। और लास्ट वीडियो में मैंने आपको पूरी चीज़ ये एक्सप्लेन की है, नहीं देखा है तो वीडियो देख लीजिएगा। तो ऐसे में दोस्तों आने वाले एपिसोड में आपको बता दूं कि पहले तो मानसी ताई जो है, मानसी बुआ जो है, जो भी है मानसी जी, तो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाएंगे एंड सम्राट सबसे पहले जाकर उनसे ही मिलने वाला है, क्योंकि हो ना हो सम्राट का जो सच्चे दिल से जो इंतज़ार कर रही थी वो और कोई नहीं बल्कि मानसी ही थी। और ऐसे में दोस्तों अश्विनी को भी यहाँ पर संभालना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि वो भी अपने बेटे को सम्राट को बहुत याद कर रही थी। अब जितना वो विराट से प्यार करती है उतना सम्राट से भी करती है। और यहाँ पर सम्राट जो है बिना कुछ बोले, बिना एक शब्द कहे अपनी मानसी ताई आई से जरूर बात करेगा, लेकिन बाकी सबके पास बिना कुछ शब्द बोले ही वो उन सबके पास जाने वाला है और एक एक कर कर वो सबके पास जाएगा और वाकई में सभी लोग बहुत हैरान होंगे। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले आपको करिश्मा आगे देखने को मिल सकती है, क्योंकि करिश्मा ऐसी चीज़ों में बहुत इंटरेस्ट लेती है। तो वो सम्राट से सवाल पूछते हुए नजर आएगी कि सम्राट दादा आप कहाँ पर थे और कैसे थे। और यहाँ पर भवानी काकू से लेकर निनाद से लेकर सब लोग काफ़ी इमोशनल आपको नजर आएंगे। यहाँ पर निनाद तो आपको ये तक कहते हुए नजर आ सकता है कि तूने सोचा भी नहीं हमारे बारे में, और उनका जो प्यार है वो थोड़ा सा नाराज़गी में आपको जाहिर हो सकता है। एंड ये सब देखना इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, कोई इतने सालों बाद अपनी जिम्मेदारियों को भूल कर गया है और लौटेगा तो थोड़ा सा इमोशनल और थोड़ा सा ड्रामा और थोड़ी सी डांट तो उसे पड़नी ही पड़नी है। और इसके बाद फाइनली सम्राट यहाँ पर क्लियर कर देगा दोस्तों आने वाले एपिसोड में ही कि वो आया तो है लेकिन कुछ ही टाइम के लिए आया है, वो भी उसका कारण है पत्रलेखा। और पत्रलेखा जब ये सुनेगी कि मैं कारण हूं तो पत्रलेखा कहेगी मैं, तो सम्राट कहेगा जी बिल्कुल आप। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सम्राट जो है वो कह देगा, सारी सच्चाई यहाँ पर खोल देगा वो कि आखिरकार उसकी शादी में कुछ भी ठीक नहीं था एंड पत्रलेखा को वो इस रिलेशनशिप से छुटकारा दिलाने आया है और इसे वो डिवोर्स देना चाहता है। और यहाँ पर ये बहुत सारी बातें होने वाली है, जहाँ पर पहले तो आपको ये सीन देखने को मिलेगा घर वाला, एंड I think ये आपके लिए इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि इतने दिनों बाद सम्राट लौटा है तो घर वालों का रिएक्शन देखना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट एंड मज़ेदार हो सकता है। एंड फाइनली दोस्तों मुझे लगता है कि आने वाले एपिसोड के एंड में वो पत्रलेखा से बात स्टार्ट करेगा, जो कि अगले कई एपिसोड तक चलने वाली है। आपको पता है चौहान निवास का रिवाज है, छोटी सी बात को बहुत बड़ा मुद्दा बना देते हैं वो लोग। तो ऐसे में दोस्तों ये सब तो आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन आपको बता देता हूं दोस्तों यहाँ पर पत्रलेखा भी पहले से फैसला ले चुकी है ये कि वो अगले ही चार दिन में, यानी कि जो पूजा पाठ होने वाली है, एकादशी की I think पूजा दिखाई गई है, दिखाई जाएगी, तो उसमें जो है वो छोड़कर जाने वाली है चौहान निवास को। और जब सम्राट ने आते ही ये फैसला ले लिया है तो पत्रलेखा भी इस पर कोई इनकार नहीं कर पाएगी, क्योंकि उसका तो चाहना ही यही था, उसका तो मानना यही था कि मैं घर छोड़कर जाऊंगी। अब ऐसे में दोस्तों यहाँ पर पत्रलेखा जो है उसकी बैंड अब बजने वाली है पूरी तरीके से, क्योंकि पत्रलेखा पर लगाम जो कसने वाला व्यक्ति है सम्राट, वो लौट चुका है। और ऐसे में पत्रलेखा के अब बिल्कुल चैन नहीं है, क्योंकि कमरे में गई है तो कमरे में बहुत सारे लोग उससे पहुंच गए हैं एंड उसे समझा रहे हैं कि पत, प्लीज़ पत्रलेखा अपने रिश्तों को संभालने की कोशिश करो और जो तुमने फैसला लिया है उसके बारे में वापस से सोचो तुम एक बार, क्योंकि सम्राट तो इतने दिनों बाद आया है, वो कुछ कह रहा है तो उससे तो कुछ कह नहीं सकते घर वाले। लेकिन यहाँ पर मोहित से लेकर काफ़ी लोग जो हैं जो कि घर को संभाल कर रखना चाहते हैं, वो लोग पत्रलेखा को समझाने वाले हैं कि प्लीज़ पत्रलेखा अपने फैसले के बारे में एक बार दोबारा सोचो कि आखिरकार तुम अपने रिश्ते को कैसे बचा सकते हो। और यहाँ पर पत्रलेखा कैसा बिहेव करती है सबके साथ आपको पता ही है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों वाकई में एक बहुत ही अच्छे पेरेंट्स का, एक गार्जियन का जो महत्व होता है वो अश्विनी यहाँ पर आपको बताते हुए नजर आएगी। जो पत्रलेखा उनसे सीधे मुँह बात नहीं करती, वो अश्विनी भी पत्रलेखा को जाकर समझाएगी कि बेटा एक बार अपने फैसले के बारे में फिर से सोचो और अपने इस रिश्ते को बचाने की बात करो। और यहाँ पर जब विराट पहुंचेगा तो दोस्तों इस आग में इनडायरेक्टली घी वो डाल देगा, क्योंकि यहाँ पर पत्रलेखा की असली मुसीबत तो विराट से ही जुड़ी है कि वो विराट से दूर नहीं होना चाहती, लेकिन विराट का स्वभाव देखकर उसके सामने भी नहीं रह सकती। और ऐसे में जब विराट वहाँ पर आकर उसे ये हिदायत देगा कि तुम अपने रिश्तों को बचाने की कोशिश करो और सम्राट को छोड़कर मत जाओ और अपने आप को उसके करीब लाने की कोशिश करो, तो यहाँ पर पत्रलेखा का गुस्सा कैसा होगा ये आप समझ ही सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों ऑल ओवर ये कहें कि आने वाले एपिसोड में स्टोरी एकदम डिफरेंट लेवल पर चले गई है, डिफरेंट ट्रैक पर चले गई है, तो गलत नहीं होगा, क्योंकि अब तक सई और विराट की कहानी में पूरी तरीके से ये सीरियल उलझा हुआ था, लेकिन अब जाकर एक और नया रास्ता सीरियल को मिल गया है। और इसी के साथ दोस्तों आप सभी को ये चीज़ तो देखनी बहुत इंटरेस्टिंग होगी मेरे ख्याल से कि सई और विराट का रिलेशनशिप जो है वो कैसा अब चलने वाला है आने वाले एपिसोड में। वैसे तो दोस्तों पिछले कई वीडियोस में लगातार मैं आपको इन सभी चीज़ों के बारे में बताते आया हूं और मैं कमेंट सेक्शन में भी पढ़ता हूं कि कई लोगों ने जो लगातार मुझसे जुड़े हैं वो ये भी कह रहे थे कि भाई एक ही एक चीज़ जो है हम काफ़ी बार सुन चुके हैं एंड काफ़ी हमें बोरिंग अब ये फील होने लगा है। तो ऐसे में दोस्तों आप सभी को बता दूं कि सीरियल की स्पीड जो है वो वाकई में बहुत ज़्यादा स्लो है एंड ये बात मैं स्टार्टिंग से दोहराते हुए आया हूँ। तो हम भी अगर दोस्तों स्टोरी में बहुत आगे चले जाएंगे तो ऐसे में दोस्तों आपका इंटरेस्ट भी ब्रेक हो जाएगा, क्योंकि जब आपको पता रहेगा कि आने वाले महीने भर में क्या होने वाला है तो प्रेजेंट में चल रहे सीरियल को आप एंजॉय ही नहीं कर पाएंगे। इस कारण से दोस्तों मैं आपको ये सारी अपडेट लगातार पहुंचाते हुए आ रहा हूं और आगे भी अच्छी अपडेट लाने की पूरी कोशिश करूंगा।
तो ऑल न्यू अपडेट्स के लिए जुड़े रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा ही सकते हैं, क्योंकि आपकी फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट मैं आपको यहाँ पर पहुंचाता रहता हूँ। सीरियल होने वाला है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। अगर इससे जुड़ा कोई भी सवाल है, मुझसे जुड़ा कोई भी सवाल है, instagram पर भी आप मेरे साथ डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।